ये है iQOO wireless sports जो कि एक neckband है। तो इस वीडियो में हम इसकी Unboxing एंड review करेंगे। तो यहाँ पर पीछे इसकी कुछ क्विक सी जो इन्फॉर्मेशन है वो दी हुई है। यहाँ पर आपको इसमें 11.2 mm के ड्राइवर्स देखने को मिल जाएंगे, 18 आवर का प्लेबैक देखने को मिल जाएगा और इसमें 80 एमएच की सुपर लो लेटेंसी जो कि गेमिंग मोड के लिए यूज होती है और ये काफी अल्ट्रा लाइट वेट है। तो यहाँ पर मैं बॉक्स को ओपन करने के बाद में यहाँ पर अपना ये जो मेन neckband है और यहाँ पर इस neckband के पीछे यहाँ पर कुछ इसके यूजर मैनुअल्स वगैरह दिए हुए हैं, एक केबल है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसमें पूरे सब पैक है। तो ये अपने यूजर मैनुअल है, इसमें कैसे इसको ऑपरेट करना है, क्या इसके बटन्स के फीचर वगैरह वो दिए हुए हैं। और यहाँ पर एक type A to type C की केबल है और यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा ईयर टिप्स दिए हुए हैं इसके अंदर। तो ये अपना neckband है, इसे हम बाहर निकालते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये पूरा ब्लैक कलर में आता है, ब्लैक एंड यहाँ पर जो वायर है वो येलो कलर में दी हुई है। और यहाँ पर इसमें आपको iQOO की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पर जो बटन है वो अंदर की साइड में दिए हुए हैं इसमें। तो इसकी जितने भी जो भी फीचर्स वगैरह हैं वो सारे आगे वीडियो में डिस्कस करूंगा, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। इसे अपने फोन के साथ पेयर करने के लिए आपको सबसे पहले जो इसकी जो मैग्नेट्स है उनको डी अटैच करना है, दोनों बड्स को एक दूसरे से अलग करना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको जो बटन है सेंटर वाला उसे प्रेस एंड होल्ड करना है। तो यहाँ पर जो लाइट है वो ब्लिंक करेगी। तो आपको अपने मोबाइल के ब्लूटूथ सेटिंग में जाके इसे अपने फ़ोन के साथ में पेयर कर लेना है। एक बार कनेक्ट करने के बाद में यहाँ पर आप इसकी जो मैग्नेट्स है उनसे ही डायरेक्टली कनेक्ट और डिस्कनेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर अगर आपके पास iQOO का फ़ोन है तो ऐसा पॉपअप मैसेज देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर जो बैटरी परसेंटेज वगैरह है वो भी शो करता है। और इसकी अदर डिटेल्स के लिए आपको आपके डिवाइस के ब्लूटूथ सेटिंग में जाके यहाँ पर सेटिंग में जाके आप देख सकते हो। तो ये कोई स्पेसिफिक एप्लीकेशन सपोर्ट नहीं करता है, इसलिए जो iQOO के फ़ोन है उनमें आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अदर फोन्स में आपको ऐसा इंटरफेस नहीं देखने को मिलेगा। वहाँ पर आप ओनली जो AAC कोडेक वगैरह है इनको ही अनेबल और डिसेबल कर सकते हो। और जो बाकी एक्स्ट्रा फीचर्स वगैरह है यहाँ पर आप देख सकते हो, जो स्मार्ट अनलॉक वगैरह है वो आपको iQOO phones में ही सपोर्ट करेगा ये। और यहाँ पर एक्स्ट्रा इसमें एडिशनल फीचर्स दिए हुए हैं, जैसे आप जो इन इसके बटन्स वगैरह है वो कैसे काम करते हैं। इसमें आप जो गूगल वॉइस असिस्टेंट है उसे एनेबल कर सकते हो। और यहाँ पर iQOO सर्विसेज करके भी एक ऑप्शन है और यहाँ से आप नीचे से डायरेक्टली कनेक्ट और अनपेयर वगैरह कर सकते हो। तो ये इतने सारे सेटिंग्स है वो ओनली आपको iQOO के फ़ोन्स में ही देखने को मिलेंगे। अगर इसके Build & Design के बारे में बात करें तो यहाँ पर जो इसकी वायर क्वालिटी है वो काफ़ी डिसेंट है। इसमें आपको ब्रेडेड केबल नहीं मिलेगी, बट जो वायर है वो यहाँ पर काफ़ी अच्छी क्वालिटी के, ज़्यादा जल्दी ख़राब या फिर टूटने वाली नहीं है इसमें। और यहाँ पर आप देख सकते हो ये बड्स के पीछे ऐसा शाइनिंग वाला डिज़ाइन है। और यहाँ पर जो दोनों ही बड्स है वहाँ पर आपको मैग्नेटिक कनेक्ट और डिस्कनेक्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर ऊपर आपको एक्स्ट्रा ईयर ग्रिप देखने को मिलती है जिससे आपके कान में काफ़ी अच्छे से फिट होती है। और यहाँ पर सामने आपको इसमें एक्स्ट्रा रबर देखने को मिलता है अच्छे कंफर्ट के लिए। और यहाँ पर आप इसकी बॉडी देख सकते हो, इसमें अंदर के साइड में बटन्स दिए हुए हैं, play, pause, next, volume up, down, वो सारे मल्टीफंक्शन बटन्स है। और यहाँ पर एक साइड में आपको iQOO की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर ओवरऑल इसकी बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी बढ़िया है। तो बिल्ड क्वालिटी है वो यहाँ पर iQOO ने काफ़ी अच्छी प्रोवाइड की है इसमें। अभी हम बात करेंगे इसके Specifications एंड फीचर्स के बारे में। तो जैसे कि इसके बॉक्स के ऊपर मेंशन्ड है तो इसमें आपको 11.2 mm के मूविंग कोइल्स देखने को मिल जाएंगे। जो ड्राइवर्स है इसके काफ़ी लार्ज है यहाँ पर। और इसमें आपको AAC कोडेक का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा जो कि काफ़ी बढ़िया साउंड सिग्नेचर प्रोवाइड करता है आपको।
और इसमें आपको मैग्नेटिक कनेक्ट और डिस्कनेक्ट का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। और इन नेक बैंड्स के अंदर आपको ए का सुपर लो लेटेंसी मोड भी देखने को मिल जाएगा, जो कि यहाँ पर iQOO ने स्पेशली गेमिंग के लिए बना है। तो यहाँ पर आपको काफ़ी लो लेटेंसी देखने को मिल जाता है इसमें। तो मैं वीडियो में आगे आपको जो gaming test है वो भी करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बिल्कुल भी लेग नहीं है साउंड में। तो यहाँ पर आप गेमिंग के लिए इसे प्रीफर कर सकते हो। इन नेक बैंड्स के अंदर आपको 130 थर्टी एम की बैटरी लाइफ देखने को मिल जाती है, जो कि आपको 18 आवर्स का प्लेबैक टाइम दे देती है। और इन neckband के अंदर आपको टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर आपको इसके ऊपर जो कवरिंग भी दिख जाती है, जिससे डस्ट वगैरह जाके ये खराब ना हो। और यहाँ पर आपको इसके अंदर फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि टेन मिनट्स चार्ज के ऊपर ही आपको फाइव आवर्स का प्लेबैक दे देता है। तो यहाँ पर चार्जिंग के मामले में काफ़ी फास्ट है और बैटरी भी काफ़ी अच्छी है। तो यहाँ पर आप लॉन्ग सेशन के लिए गेमिंग वगैरह करते हो या फिर गेमिंग के लिए परचेस करना चाहते हो तो जो बैटरी लाइफ है यहाँ पर काफ़ी अच्छी प्रोवाइड की हुई है iQOO ने। अभी मैं बताऊंगा कि आपको ये क्यों बाई नहीं करने चाहिए, क्योंकि ये जिस प्राइस में आ रहे हैं आपको ये ऑनलाइन 2500 या फिर ऑफर में आपको 2000 के भी मिलते रहे तो भी ये वर्थ it नहीं है, क्योंकि 2000 या 2500 में भी आपको इनमें एएनसी का सपोर्ट नहीं मिलता है। यहाँ पर आपको डुअल डिवाइस Pairing भी नहीं है इसमें, और ये इसमें कोई स्पेसिफिक ऐप सपोर्ट भी नहीं है। अगर आपके पास iQOO का फ़ोन है तो उसमें आपको कुछ एक्स्ट्रा सेटिंग्स है उनका एक्सेस मिलेगा। और यहाँ पर मैंने काफ़ी दिनों तक टेस्ट किया इसको, तो यहाँ पर मुझे इनमें काफ़ी लो वॉल्यूम फील हुआ। और अगर आप एक म्यूजिक लवर हो तो यहाँ पर आपके लिए बिल्कुल भी मैं प्रीफर नहीं करूँगा, क्योंकि जो इसका साउंड सिग्नेचर है इसकी रेंज के अदर neckband से काफ़ी कम है। अगर आपको इसे गेमिंग के लिए खरीदना है तो यहाँ पर आप देख सकते हो, बट इसके रेंज में ही आपको इससे काफ़ी बढ़िया बढ़िया नेक बैंड्स मिल जाएंगे। अगर आपको लेना है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप बाई कर सकते हो। तो इतना ही था आज के वीडियो में। अगर आपको वीडियो काफ़ी इंफॉर्मेटिव लगा हो, अच्छा लगा हो, तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करना।